नीमच में कुरोना मामारी को देखते हैं मंडी व्यापारी संग ने आज शाम को बेठा कायर जन कर बड़ा निन्ने लिया गए व्यापारी संग ने 18 सितंबर से 22 सितंबर 2020 तक मंडी में अपने व्यापार बंद रखने की बात करी गए और प्रत्यक शनिवारों को मंडी बंद रहा है लेकिन अब हर महिने के चारों शनिवारों को भी मंडी बंद रहेगी इस बावत है तूँ एक पत्र मंडी कमेटी को दिया गए व्यापारी संग के पत्र लिखने के बाद मंडी व्यापारियों के आवन पर मंडी कमेटी ने एलाउंस किया है कि 18 से 22 सितंबर तक 5 दिन तक क्रश्री मंडी बंद रहेगी क्योंकि कोई भी किसान इस विश में अपनी फस्रेल लेकर ना आए इसी विश में मंडी बंद रखने कई दिनों से मंडी बंद रही है ऐसे में हम छोटे माध्यम के वर्ट के लोग की रोजी रोटी को लेकर एक बड़ा संकर खड़ा हो जाता है व्यापारियों और मंडी प्रेशाशन को चाहिए कि सरकार की जो COVID-19 की जो गाइडलाइन है उसके तवती मंडी में माल तोले हम मं करोना संकरमन को देखते हुए 18 सितंबर से जो है और 22 सितंबर तक अभी मंडी बंद करने का नेने लिया है जिससे यह थोड़ी करोना की जो चेन ही ब्रेक हो चगे साथ ही यह नेने लिया है कि सब्ता में प्रतेक शनिवार और रविवार को दो दिन मंडी का अवकाश करने से मंडी सुसारू रूप से जो थोड़ी ब्रेक रहेगा करोना तो यही नेने आज दिया गया जिस सम्मंदर में लिखके जो है वो मंडी सेक्रेटरी और प्रशाशक को दे दिया गया है तरह तरिक से 22 सरी तक बेपरी संके तौरा जो मंडी में मंडी को लेकर बंद करन कोई तुक नहीं है जब तक पुरे शेहर में लॉक्डाउन से संबंदित कोई व्योस्ता है लागू नहीं किया थी बार बार इस तरह से मंडी बंद करने से जो हनी होती है और प्राउटी बेपारी अर्माल ठेयार ठेले टेमपोलों में सब में काफी आकरू नहीं बढ़ता नीमस से दीपक हताविया की रिपोर्ट